हाँ जी, ये क्वेश्चन जो है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत कुछ समझना है इस क्वेश्चन में, क्योंकि सिक्योरिटी वैल्यूएशन में टर्म स्ट्रक्चर आपने किया होगा कि नहीं किया होगा मुझे नहीं मालूम, मैंने करवाया हूँ बाकायदा, पर क्वेश्चन थोड़ा सा नया है। हालाँकि फॉरवर्ड रेट निकालना हमने पहले भी सीखा हुआ है, पर इसमें कुछ खास बात है, एक बार देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है। और याद रखना, अगर ये क्वेश्चन आप अच्छे से करते तो आ, इसी शीट में और एक क्वेश्चन वो आपसे बहुत आसानी से बनेगा, बस आपको बात को समझना पड़ेगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो चलो देखें क्वेश्चन नंबर फाइव, एग्जाम जनवरी 2021 में आया हुआ है सर, न्यू सिलेबस में। चार नंबर का क्वेश्चन है, लेकिन जान लेने वाला क्वेश्चन है, ऐसे नहीं सोच सकते कि हाँ कर लेंगे, नहीं कर पाओगे। ठीक है सर, तो चलो देखें। Yes, following are the yield, yield दे रखा है, इंपॉर्टेंट है भाई आपके लिए, यील्ड दे रखा है, यील्ड। अच्छा सर, यील्ड समझते हो? यील्ड मतलब कितना कमाओगे, इन रेट ऑफ इंटरेस्ट और यील्ड में अंतर होता है, थोड़ा सा समझने, खैर अब यहाँ समझेंगे। और है आपके पास zero coupon bonds, face value कितना है एक हजार। अगर आप एक बॉन्ड है एक साल के लिए खरीदते हो, एक साल का के लिए होल्ड करते हो, तो बोले जो बॉन्ड्स पर यील्ड है वो टेन परसेंट की। लेकिन अगर आप ज्यादा पीरियड के लिए खरीदते हो तो यील्ड पर एनम जो है वो थोड़ी सी बढ़ जाएगी, और कितना इलेवन परसेंट एक साल के लिए सिर्फ टेन परसेंट। पर दो साल के लिए होल्ड करोगे तो बोले इलेवन परसेंट पर एनम। मतलब समझने की कोशिश करो कि अगर आप ऐसा बॉन्ड खरीद रहे हैं जिसमें दो साल तक होल्ड करोगे, दूसरे साल रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता होगा, समझने की कोशिश करो। और अगर और ज़्यादा पीरियड के लिए होल्ड करोगे तो यील्ड जो है वो कितना ट्वेल्व परसेंट, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा होल्ड करोगे, मैच्योरिटी आपकी ज़्यादा रहेगी, तो उस बॉन्ड्स पे यील्ड भी ज़्यादा रहेगा। ज़्यादा होल्ड कीजिए, ज़्यादा कमाइए, यही तो सिंपल सा logic. Assume that the term structure of interest rate will remain the same. Sir term structure क्या होता है ये समझाना यहाँ थोड़ा सा मुश्किल होगा, क्योंकि टर्म स्ट्रक्चर के मेरे लेक्चर्स ही है प्रॉपर जो मैंने आपको करवाया। You are required to calculate the implied one year forward rate, important है, आपको निकालना है वन ईयर फॉरवर्ड रेट। और क्या वन ईयर फॉरवर्ड रेट निकालना हमने सीखा हुआ है? यस, सॉरी, ठीक है सर, देखिए बिल्कुल सिंपल है, यही समझा रहा हूँ मैं, यही यही हो जाएगा। ये मेरा जीरो पीरियड, ये वन ईयर और ये टू ईयर। अगर मैं एक साल तक होल्ड करता हूँ तो यील्ड कितना है? टेन परसेंट। अगर मैं दो साल तक होल्ड करता हूँ तो यील्ड पर एनम कितना है? ग्यारह परसेंट। तो क्या आप मुझे यहाँ का रेट निकाल के बता सकते हो? यस यस, आराम से निकाल सकते। It means ये ऊपर वाला फैक्टर आप क्या बोलते थे, याद है मैंने कहाँ करवाए थे डेरिवेटिव में, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर। तो इसको तो सीधा सीधा वन, इसका factor one point one one into equal to, इसका फैक्टर आ गया sir one point two three two one divided by one point one zero, यही कर लूँ, one point two three two one divided by one point one zero, तो sir one point one two zero one that is twelve point zero one percent. खत्म, पहला पॉइंट तो खत्म ही हो गया। मांगा क्या था हमसे? मांगा यही था, ये निकाल कर बताओ, निकाल कर बता दिए twelve point zero one. First year के बाद one year forward rate, this is one year forward rate. भाई फर्स्ट ईयर का रेट ये, सेकेंड ईयर का ये है, आज से दो साल तक का रेट ये, तो सेकेंड ईयर का रेट क्या होना चाहिए? वन ईयर फॉरवर्ड रेट निकालिए। कुछ स्पेशल था क्या? मैं फिर से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्यों इस पे फोकस कर रहा हूँ समझा रहा हूँ। देखो बेटे, यील्ड और रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या अंतर है, सुनना ध्यान से। ये ज़ीरो, ये वन, ये टू, यहाँ का रेट कितना है? ग्यारह परसेंट। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं यील्ड। यहाँ का रेट यील्ड, यहाँ का रेट कितना है? यहाँ का यील्ड तो दस परसेंट है और यहाँ का फॉरवर्ड रेट कितना निकाला आपने? Twelve point zero one percent. ठीक है, अगर मैं कहूँ कि मैं बॉन्ड्स को दो साल तक होल्ड करता हूँ और यहाँ मैच्योरिटी है एक हज़ार और उसका आप प्रेजेंट वैल्यू निकाली है। देखो एग्जाम में क्वेश्चन क्या आया हुआ था, मैं बार बार इस क्वेश्चन, चार नंबर का क्वेश्चन है, बच्चा क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के जरिए कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं कुछ बोलने जा रहा हूँ, ठीक से सुनना। मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आता है और एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि साहब ऐसा है, एक हज़ार रुपया है, एक हज़ार रुपये जीरो कूपन बॉन्ड है, ये दूसरे साल में एक हज़ार मैच्योरिटी वैल्यू है और यील्ड है ग्यारह परसेंट, बताओ प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा? तो प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा, क्या सीधा निकाल सकते हो? ऐसे निकलेगा एक हज़ार divided by one point one one equal to equal to, तो यहाँ आ गया eight one six point six two, eight one one, eight one one है यार।
Eight one one point six two. या फिर एग्जाम में ऐसा भी आ सकता है, यील्ड दे देगा तो सीधा निकाल लेना। पहले साल यील्ड दिया ना तो ऐसा मत बोलना कि पहले साल का यील्ड है और दूसरे साल की, यहाँ का यील्ड है, ये दो साल का यील्ड है ना, सीधा एक हजार डिवाइडेड। आप ऐसा नहीं कर सकते, मैं आपको सुनो मैं क्या बोलना चाहता हूँ, सुनना ध्यान से। सर पहले साल का यील्ड है दस परसेंट, दूसरे साल का यील्ड है ग्यारह परसेंट, तो हम ऐसे नहीं कर सकते क्या? सपोज ये दो साल है और आप कह रहे हो कि यहाँ एक हज़ार, तो एक हज़ार को सबसे पहले हम ग्यारह परसेंट से डिस्काउंट कर लेते हैं और फिर दस परसेंट से डिस्काउंट कर लेते हैं। क्या ऐसा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। मैं आपसे बोल रहा हूं अगर यील्ड दिया है तो ये पूरा दो साल का मिलाकर यील्ड है ग्यारह परसेंट पर एनम, एक हजार divided by one point one one divided by one point one one. अगर यील्ड नहीं दिया रहता, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया रहता, तो फिर आपको प्रेजेंट वैल्यू दूसरे तरीके से निकालना पड़ता। एक हजार divided by one point one two zero one, ये पहले साल का, divided by one point one zero, answer उतना ही आएगा eight one one point six two. मेरी एग्जाम में ये क्वेश्चन की उतना मैं फोकस ही नहीं कर रहा हूँ, एक क्वेश्चन एग्जाम में आया इसके बाद करवाने वाला हूँ, और उस क्वेश्चन में यही दिक्कत है। उस क्वेश्चन में दिक्कत क्या थी, उसमें एक हज़ार रुपये, उसमें सुनना ध्यान से क्या था, एक हज़ार रुपये बोले दो साल में मैच्योर होगा, ठीक है भैया, एक हज़ार दो साल में, दो साल बाद सेकेंड ईयर के एंड में एक हज़ार रुपये मिलेगा। बोल रहा है प्रेजेंट वैल्यू निकालो, निकाल लेंगे। फिर उन्होंने कहा यील्ड है यहाँ का ग्यारह परसेंट और यहाँ का टेन परसेंट, फर्स्ट ईयर का टेन परसेंट, सेकेंड ईयर का इलेवन परसेंट। बच्चों ने क्या किया, एक हजार divided by one point one one divided by one point one zero, जो कि गलत है। अगर यील्ड दिया है तो बस आपको इसी को दो बार डिवाइड करना पड़ेगा, एक हजार divided by one point one one divided by one point one one. Yield का मतलब वो इन दोनों रेट को कंसीडर करके ही तो यील्ड बना है। हाँ, अगर यील्ड नहीं दिया रहता, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया रहता, तो एक हजार divided by one point one two zero one divided by one point one zero. Sir अभी तो उसने ये मांगा था, ये तो निकाल दिया आपने, अब क्यों टाइम पास कर रहे हो? टाइम पास नहीं कर रहा हूं, अगला जो क्वेश्चन मैं करवाऊंगा वो आसानी से समझ में आ जाएगा, बस ठीक है सर। ओके, ये बात तो समझ में आई। वन ईयर रेट पूछा था, वन ईयर रेट आपने निकाल लिया, दैट्स इट। आगे क्या बोल रहा है, एक्सपेक्टेड यील्ड टू मैच्योरिटी, ठीक, वाई टी एम यील्ड निकालना है, and price of one year and two year zero coupon bond at the end of first year, important है। अब मैं समझाने की कोशिश करूंगा, ध्यान से समझना बेटी। इसको अभी साफ रफ कर दे रहा हूं क्योंकि मैं कुछ समझाने वाला हूं इस क्वेश्चन।
सुनो दोस्तों, ये ज़ीरो, ये वन, ये टू और ये थ्री, ठीक है। हाँ बोलो। हाँ, अब मैं आपसे ये कह रहा हूँ, क्या मुझे rate of interest first year का पता था क्या? Yes sir, ten percent. Second year का निकाला था कि yes sir, twelve point zero one percent था सर। और ये वाला यील्ड पता है क्या? यस, कितना? ट्वेल्व परसेंट पर एनम। सवाल बस बड़ा सिंपल सा है, और सिंपल सा सवाल क्या है, क्या यहाँ का रेट निकल सकता है? और ये रेट निकालो तो सही एक बार, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि मैं ये काम क्यों किया। क्या निकाल सकते हो आप? हाँ सर, ये बहुत किया हुआ है। कैसे निकलेगा? ट्वेल्व परसेंट पर एनम है तो तीन साल का factor one point one two into equal to equal to, तो सर ये फैक्टर आ गया one point four zero four nine two eight. तो बस निकाले थर्ड ईयर का rate one point four zero four nine two eight divided by one point one zero into one point two zero one, one two zero one. ऊपर वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय ये दोनों, one point four zero four nine two eight divided by one point one zero divided by one point one two zero one. तो आंसर आ गया fourteen point zero three percent. Zero three की जीरो टू पता नहीं मुझे, fourteen point zero three percent, ठीक है। अब, अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, इसको रफ कर रहा हूँ अभी, ज़रूरत नहीं। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है ये ध्यान से देखना। अब क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है सर कि मान लो ये फर्स्ट ईयर का एंड, ठीक है, आप निकालिए क्या, बोले यील्ड निकालिए, यील्ड बाद में निकालेंगे, बोले प्राइस ही निकाल लो भाई, ठीक है। प्राइस कब का, बोले one year bond and two year bond, और निकालना कब है, at the end of first year. ये है फर्स्ट ईयर का एंड। यहां से बोले यहां वन ईयर बॉन्ड है, इसका वैल्यू निकालिए, और टू ईयर बॉन्ड, मतलब यहां बॉन्ड का वैल्यू कितना है, एक हजार, तो बोले इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालिए, और यहां बॉन्ड का वैल्यू कितना, एक हजार, बोले इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालिए यहां तक। अब सोचो निकल सकता है कि नहीं निकल सकता, निकल सकता है। क्या इसका निकाल कर देखे? यस, चलो निकालते कितना आ रहा है, एक हजार डिवाइड इससे करेंगे एक हजार, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये, डिवाइडेड वन पॉइंट वन टू, एक हजार divide one point one two zero one, तो सर आंसर आ गया इसका eight ninety two point seven seven. ऐसे इसका भी निकालते, अब इसका कैसे निकलेगा सुनो, एक हजार divided by this divided by this, मतलब एक हज़ार divided by one point one four zero three और फिर जो भी आएगा divided by one point second year का rate one two zero one, एक हज़ार divided by one point one four zero three divided by one point one two zero one. Answer कितना आ गया सर? आंसर आ गया seven eighty two point nine three. क्या पूछा था? पूछा था उन्होंने कि वैल्यू बताइए फर्स्ट ईयर के एंड में, बता रहा है, बोल रहे जो वन ईयर बॉन्ड है उसका 892, जो टू ईयर बॉन्ड है उसका प्रेजेंट वैल्यू। तो हमको यहाँ का रेट पता है, यहाँ का रेट पता है, हमें यील्ड से मतलब नहीं, हमें रेट से मतलब, यहाँ का पता है, यहाँ का पता, उठाकर सीधा ये निकाल लिया, ये कितना आ गया seven eighty two point nine three. कोई समस्या नहीं? बोलो नहीं सर। तो ठीक है, उसने प्राइस पूछा था, price one year and two year, वो तो आपने निकाल दिया। सर उसने यील्ड भी तो पूछा है, तो यील्ड भी निकाल लेता हूं ना मैं, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलो यील्ड निकालते हैं, कितना लगा रहे हो सर? Eight ninety two point seven seven. कितने साल लगाया? वन प्लस आर, ताकि हमारा कितना हो गया एक हजार, ये डिवाइड हो जाएगा। तो अल्टीमेटली इसका तो ट्वेल्व पॉइंट जीरो वन ही आएगा ना सर। हाँ, इसका तो दिक्कत नहीं है। दूसरा ईयर जो ये वाला यील्ड है ना, ये निकालने की जरूरत है। ये इसकी बात करो, कितना इन्वेस्ट, आज प्रेजेंट वैल्यू कितना seven eighty two point nine three. कितने साल तक का यील्ड निकालना है सर? दो साल का यील्ड निकालना है, और हो कितना जाएगा एक हज़ार, तो फिर क्या हो जाएगा एक हज़ार divided by seven eighty two point nine three power one by two, ये तो आता है यार, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। Thousand divided by seven eighty two point nine three जो आएगा उसका स्क्वायर रूट कर देना। तो सर ये आ गया one point one three, simple सी बात बोलूँ thirteen point zero two percent, this is yield, thirteen point zero one percent, zero one zero two चल जाएगा। तो दूसरे पॉइंट में क्या क्या मांगा था? क्या प्राइस मांगा था, निकाल लिया। क्या यील्ड मांगा है, यस वो भी निकाल लिया। तो इसमें बात करते हैं क्या प्राइस मांगा है, यस निकला हुआ है। उसके बाद उन्होंने यील्ड मांगा है थर्टीन पॉइंट जीरो टू परसेंट, ठीक है, ये भी निकल गया। क्वेश्चन अच्छा है और एक्सपर्ट नॉलेज चाहिए आपको सिक्योरिटी वैल्यूएशन में, टर्म स्ट्रक्चर का तभी काम होगा। लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात थी, मैंने जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी, बस मैंने वही बताया है कि अगर यील्ड बोला है डिस्काउंटिंग करने के लिए तो पूरा चलेगा, अगर रेट बोला तो पहले ईयर का रेट अलग आएगा, दूसरे ईयर का अलग आएगा। जैसे मैंने यहाँ जब डिस्काउंटिंग किया एक हज़ार को, तो पहले इससे डिस्काउंटिंग है, अगर यील्ड होता तो मैं डायरेक्ट डायरेक्ट डिस्काउंटिंग करता। तो सर आप सीधा बारह परसेंट यहाँ एक हज़ार लिखते हो, बारह सीधा यहाँ, यहाँ तक पहुँचना नहीं था ना, अगर पहुँचना होता तो सीधा ट्वेल्व परसेंट से divided by one point one two divided by one point one two divided by one point one two सीधा निकाल लेता। यहां तक पहुंचना नहीं था, यहां तक निकालना था, बस इसलिए थोड़ी सी दिक्कत हुई। ठीक है जी।
सर आप बोल रहे थे ना एक क्वेश्चन करवाओगे इसी टाइप का, हाँ उस क्वेश्चन पे ले चलता हूँ भाई, क्योंकि वो क्वेश्चन अच्छा है। ये वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर थ्री। अब मुझे आपका एक्सपर्ट नॉलेज है, पढ़े क्वेश्चन को। यस, देखा ABC limited wants to issue nine percent bonds redeemable in five years. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फेस वैल्यू कितना है एक हजार, यहां भी दिक्कत। Annual spot yield curve, yield curve सुना ध्यान से, yield curve क्या होता है उसी क्वेश्चन में पहले मैं आपको समझा दूं yield curve क्या होता है। इस क्वेश्चन की बात करो, इस क्वेश्चन में क्योंकि आपको याद तो होगा नहीं yield curve, ध्यान से, मैच्योरिटी ईयर वन टू थ्री, मैंने कहा पहले साल एक ही साल बॉन्ड होल्ड करोगे, मैच्योरिटी पीरियड वन ईयर रहेगा तो यील्ड कम रहेगा, पर अगर दो साल तो यील्ड बढ़ेगा, तीन साल यील्ड बढ़ेगा। It means yield curve इस तरह से होता है, ये फ्लैट हो जाता है, फिर इस तरह से होता है yield curve. जितना मैच्योरिटी ज़्यादा रहेगा यील्ड उतना ज़्यादा रहेगा। This is yield curve. इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा, इस क्वेश्चन की बात ये जो कर रहे थे हम, बोले yield curve दिया हुआ है नीचे, तो सर नीचे जो है वो इंटरेस्ट रेट है, नहीं बेटे ये जो है <clears throat> interest rate दिया, ये यील्ड है एक्चुअल है, फॉरवर्ड रेट नहीं, यील्ड है। पहले साल बारह, दूसरा इलेवन पॉइंट सिक्स टू, फिर इलेवन पॉइंट थ्री थ्री। सर ये तो यील्ड कम कम हो रहा है। हाँ ये yield curve है, ये इन्वर्ट है, उल्टा है, उल्टा एक्चुअल में। मतलब ऐसा एक्सपेक्टेशन बोल सकते हैं कि अगर ज़्यादा पीरियड के लिए होल्ड कर रहे तो यील्ड कम मिल रही है, मतलब मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट डाउन होने वाला है शायद, उससे हमको मतलब नहीं है, हमें यील्ड दे रखा है। मांग क्या रहा, evaluate the expected market price of bond, market price bond, bond का एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस बोला है। अगर बीटा 1.10 due to popularity of because of lesser risk, ठीक है। सबसे पहले हमें प्रेजेंट वैल्यू ऑफ बॉन्ड निकालना पड़ेगा, और प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालें, ये जीरो पीरियड, ठीक, एक हज़ार का नौ परसेंट कितना होता है, नाइन्टी, तो यहाँ मिला नब्बे रुपये फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में नब्बे, थर्ड ईयर में नब्बे, फोर्थ ईयर में नब्बे, फिफ्थ ईयर में वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो, ठीक है। अब सुनना, अगर नॉर्मल होता, ये जो रेट्स है ना ये फॉरवर्ड रेट होते, तो मैं डिस्काउंटिंग कैसे करता, सुनना ध्यान से। अगर ये यील्ड नहीं होता तो सपोज एक हज़ार नब्बे होता, एक हज़ार नब्बे, तो पहले साल जब यहाँ से यहाँ पहुँचता तो डिस्काउंटिंग करता टेन पॉइंट एट जीरो पर, फिर यहाँ से यहाँ ले जाता इसी को, तो डिस्काउंटिंग करता इलेवन पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट से, मतलब अलग अलग रेट से। लेकिन यहाँ यील्ड दिया है तो ये नहीं चलेगा। यील्ड में बड़ा सिंपल है, यील्ड में क्या होगा, इसको डिस्काउंटिंग करोगे, फर्स्ट ईयर के लिए यील्ड कितना है 1.12 से डिवाइडेड बाय 1.2। इसको डिवाइड किससे करोगे, इसको डिवाइड करोगे 1.1162 पावर 2 हो जाएगा। इसको क्या करोगे 1.1133 पावर 3 हो जाएगा। इसको किससे 1.1106 पावर 4 हो जाएगा। और इसको कि-, किससे 1.1080, 1.1080 पावर 5 हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? दोनों बातों में अंतर समझने की कोशिश करो। 1090 को दो तरीके से डिस्काउंटिंग कर सकते थे, पहले रेट ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इस तरह से धीरे धीरे करके पहुँचते। अगर ये फॉरवर्ड रेट रहता तो, पर ये रेट ऑफ यील्ड है इसलिए मैं सीधा यहाँ पहुँच सकता हूँ। सीधा किससे डिस्काउंटिंग करूंगा, 10.8, और जो प्रेजेंट वैल्यू आएगा उसको हम बीटा से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्सपेक्टेड वैल्यू बॉन्ड हो जाएगा कि भैया कम ज्यादा हो सकता है। वही किया है इन्होंने। ये दिया है रेट ऑफ इंटरेस्ट 90, 90, 90, 90, 90 और लास्ट वाले को उन्होंने सीधा सीधा ये आंसर निकाल लिया होगा। फाइनली मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, पिछले क्वेश्चन में जा चुका हूँ। तो सर जी कहाँ है सर जी, ये आ गया 929 और बीटा से मल्टीप्लाई किया तो 1022.6। ठीक, पूरा फोकस बस इसलिए यील्ड दिया हो तो क्या, फॉरवर्ड रेट दिया हो तो क्या, डिस्काउंटिंग कैसे करें। दूसरी बात, interpret the nature of above yield curve and reason for the same. भाई नेचर क्या ये yield curve है? है, पर ये तो उल्टा है, मतलब, मतलब पीरियड बढ़ रहा है, उल्टा नहीं हुआ, ये था फिर कम हो गया, फिर कम हो गया, इस तरह से yield curve बन गया। मतलब पीरियड के बढ़ने से जो यील्ड है वो कम हो रहा है, इन्वर्टेड yield curve. और इसका रीजन क्या है कि आपको ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में रेसेशन होने वाला है, इसलिए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होने वाला है, कम होने वाला है। हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए लगाओगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको ज़्यादा मिलेगा, यील्ड ज़्यादा मिलेगी। ये वाला क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जो पिछला क्वेश्चन था, पिछला क्वेश्चन था, तो दोनों ही क्वेश्चन करना पड़ेगा बच्चों, अच्छे क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं समझा सकता, पर जितना समझाया सफिशियंट है, बाकी तो आप चैप्टर्स कर ही रहे हो। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।